हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Class 12 English का फ्लेमिंगो बुक से पांचवा चैप्टर Indigo, ठीक है। अ, इसके ऑथर है लुइस फिशर। Indigo का मीनिंग होता है नील, Hindi में इसको नील बोलते हैं। ये होता है the dark blue dye obtained from the indigo plant. आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, इसको Indigo प्लांट बोलते हैं, ठीक है। तो इससे हम लोग क्या करते हैं, काफ़ी डार्क ब्लू कलर का एक डाई यानी कलर ऑब्टेन करते हैं, ठीक है। तो देखिए इसी का यही है Indigo. अब ये जो स्टोरी है ना, ये स्टोरी है is an excerpt from his book the life of Mahatma Gandhi. हमारे ऑथर है लुइस फिशर, इन्होंने एक बुक लिखा था the life of Mahatma Gandhi. इसी बुक से एक छोटा सा पार्ट निकाल कर यहाँ पे दिया हुआ है, इसको एक्सर्प्ट बोलते हैं, ठीक है। इसको हम हाईलाइट करके रखे हुए हैं क्योंकि इसके ऊपर पहले बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है। आपसे एग्जाम में पूछे, पूछेंगे कि ये स्टोरी क्या है, तो आपको याद रखना है ये वर्ड एक्सर्प्ट है, ठीक है। चलिए डिटेल में देखते हैं इस स्टोरी को। लिखा है कि व्हेन आई, आई यहाँ पे हमारे ऑथर है Louis Fischer, visited, first visited Gandhi in 1942। Louis Fischer Gandhi ji से पहली बार कब मिलते हैं? 1942 में मिलते हैं। कहाँ पे मिलते हैं? गांधी जी के आश्रम में, जो कि है सेवाग्राम में। अब ये सेवाग्राम कहाँ पे है? सेंट्रल इंडिया। उस समय सेंट्रल इंडिया मतलब इंडिया के बीच में क्या है, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ये सब स्टेट को मिला के सेंट्रल इंडिया बोलते थे, ठीक है। तो यहीं पे सेवाग्राम, आ, सेवाग्राम जगह पे क्या है, उनका आश्रम था। इसी आश्रम में इन दोनों का मुलाकात हुआ था, ठीक है। इस मुलाकात में ही सेड, ही यानी गांधी जी क्या बोलते हैं लुइस फिशर को कि I will tell you how it happened, मैं आपको बताता हूँ कि ये कैसे हुआ। क्या कैसे हुआ कि I decided to urge the departure of the British. मैं आपको बताता हूँ कि ये कैसे हुआ कि मैंने ये डिसीजन ले लिया कि ब्रिटिशर्स को अब इंडिया से बाहर निकालना है, ठीक है। इट वॉज इन 1917 और ये इंसिडेंट शुरुआत हुआ 1917 में। 1917 में कुछ ऐसा इंसिडेंट हुआ जिससे कि गांधी जी ये डिसाइड कर लिए कि ब्रिटिशर्स को इंडिया से निकालना पड़ेगा, समझे कि नहीं। ये सब बात गांधी जी बताते हैं किसको, हमारे ऑथर लुइस फिशर को, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब देखते हैं 1917 में क्या सब हुआ था। देखिए, ही यानी Mahatma Gandhi ji had gone to the December 1916 annual convention यानी meeting of the Indian National Congress Party in Lucknow. उस समय में इंडिया में इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी हुआ करता था, ठीक है, ये आज़ादी की लड़ाई लड़ने के लिए। तो ये पार्टी टाइम टाइम पे कुछ मीटिंग करते थे, तो एक एनुअल मीटिंग था, मतलब साल में एक बार ये मीटिंग होता था। दिसंबर 1916 में ये मीटिंग हो रहा था लखनऊ में, ठीक है। इसी मीटिंग को अटेंड करने के लिए गांधी जी गए हुए थे। ये टाइम याद रखिएगा दिसंबर 1916 और ये है ईयर 1917, समझ रहे।
तो ये इस मीटिंग में टू तेईस सौ एक डेलीगेट्स, डेलीगेट्स मतलब कुछ लोगों को रिप्रेजेंट करने वाले लोग, यहाँ पे कुछ लोग हैं, लोगों का ग्रुप है, इसको रिप्रेजेंट करने के लिए एक लोग, फिर वैसे ही यहाँ पे कुछ ग्रुप है, इसको रिप्रेजेंट करने के लिए एक, तो ऐसे ही एक एक लोग को, को क्या बोलते हैं, डेलीगेट्स बोलते हैं। तो टोटल 2301 डेलीगेट्स आए हुए थे और कई सारे विजिटर्स आए हुए थे इस मीटिंग को अटेंड करने के लिए, ठीक है। During the proceedings Gandhi recounted, तो ये सारा बात जो है ना, ये सब गांधी जी लुइस फिशर को बता रहे हैं, ठीक है। गांधी जी लुइस फिशर हमारे ऑथर को बता रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है कि ड्यूरिंग द प्रोसीडिंग्स, इसी मीटिंग के दौरान गांधी जी याद करके बोलते हैं कि a peasant came up to me looking like any other peasant in India, poor and emaciated. इसी मीटिंग के दौरान एक पीजेंट यानी एक पुअर फार्मर आता है गांधी जी के पास, ठीक है, जो बाकी दूसरे फार्मर की तरह दिख रहा था इंडिया में, ठीक, एक गरीब और ईमैसिएटेड मतलब थिन एंड वीक। ऐसा इंसान कब दिखता है दुबला पतला? जब उसको ठीक से खाना ना मिले, मतलब गरीबी बहुत ज़्यादा है, दुबला पतला है, कमज़ोर है, ठीक है, ऐसा एक किसान आता है। And said I am Rajkumar Shukla, तो ऐसा वो पीजेंट बोलता है कि मैं राजकुमार शुक्ला हूँ, तो ये इनका नाम याद कर लीजिए, ठीक है, ये मेन कैरेक्टर है यहाँ पे। तो राजकुमार नाम, राजकुमार शुक्ला नाम का एक पीजेंट महात्मा गांधी जी से मिलता है और आप बोलता है कि I am from Champaran, मैं कहाँ से आया हूँ, चंपारण से आया हूँ। And I want you to come to my district, और ये गांधी जी को बोलता है कि हम चाहते हैं कि आप मेरे डिस्ट्रिक्ट में आइए, ठीक है। गांधी जी ने इससे पहले इस जगह का नाम नहीं सुना था, चंपारण डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। It was in the foothills of the towering Himalaya, तो ये चंपारण है कहाँ, हिमालय के ठीक नीचे में है, ठीक है, near the kingdom of Nepal. आपने ये क्लास टेन में मैप पॉइंटिंग में भी किया होगा सीबीएसई में, ठीक है। तो यहीं पे चंपारण है, ठीक है, नेपाल के ठीक बगल में, बिहार में आता है ये। फिर आगे देखिए, under the ancient arrangement the Champaran peasants were share croppers. पहले से ही ये चंपारण के जो पीजेंट्स है ना, ये क्या है, शेयर क्रॉपर है। शेयर क्रॉपर मतलब ये ऐसे किसान हैं जो किसी के ज़मीन पे काम करेंगे, ठीक है, काम करेंगे, कुछ फसल उगाएंगे, तो फसल क्या करेंगे, शेयर करेंगे। ये ज़मीन जो है ये इन पीजेंट्स का नहीं होता है, इन पीजेंट्स का ये ज़मीन नहीं होता है, इनके लैंड ऑनर्स का होता है, ठीक है। तो जो भी फसल उगा, ठीक है, वो ये लोग आपस में शेयर कर लेंगे, ठीक है, इसी को बोलते हैं शेयर क्रॉपर, समझे। तो Rajkumar Shukla was one of them, ठीक है। He was illiterate but resolute. इसका कुछ फीचर्स याद रखिएगा, ठीक है, राजकुमार शुक्ला का। सबसे पहले तो ये पुअर था, इमैसिएटेड था, इलिटरेट, उतना पढ़ा लिखा नहीं था, लेकिन एक क्वालिटी इसमें था कि रिजोल्यूट था, दृढ़ निश्चय वाला इंसान था, काफ़ी डिटरमाइंड था ये किसी भी चीज़ को लेके, समझे। इसमें क्या था, ये भी बोल सकते हैं टेनेसिटी था।
ये सब वर्ड याद रखेंगे, ठीक है। He had come to the Congress session to complain about the injustice of the landlord system in Bihar. वो इस कांग्रेस सेशन में, इस कांग्रेस मीटिंग में इसलिए आया हुआ था, याद है ना कांग्रेस सेशन, ये जो कांग्रेस सेशन चल रहा था, इस कांग्रेस सेशन में वो इसलिए आया था कि ताकि वो बता पाए, कंप्लेन कर पाए इस लैंडलॉर्ड सिस्टम के बारे में, जिसमें काफ़ी ज़्यादा इनजस्टिस हो रहा था, ठीक है। और किसी एक व्यक्ति ने इसी मीटिंग में सुझाव दिया था कि तुम गांधी जी से बात करो, वही कुछ कर सकते हैं। तो गांधी जी, तो ये सब बात राजकुमार शुक्ला गांधी जी को बताते हैं। तो गांधी जी बोलते हैं शुक्ला को कि उनको एक अपॉइंटमेंट है कानपुर में, ठीक है, ये पहले का स्पेलिंग है, अभी नया स्पेलिंग क्या हो गया है, कानपुर, ठीक है। उनका एक अपॉइंटमेंट है कानपुर में और उसके बाद उनको इंडिया के अलग अलग पार्ट्स में भी जाना है। तो शुक्ला जी, राजकुमार शुक्ला बोलते हैं कि ठीक है आप चलिए, हम आपके साथ ही चलते हैं, जब आप फ्री होंगे तब हम आपको अपने गांव ले जाएंगे, चंपारण, ठीक है, चंपारण डिस्ट्रिक्ट ले जाएंगे। Then Gandhi return to his ashram near Ahmedabad. तो इस कांग्रेस सेशन के बाद गांधी जी कहाँ लौटे, अपने आश्रम में लौटे। उनका एक आश्रम अहमदाबाद के करीब में भी था, ठीक है। Shukla followed him to the ashram. तो शुक्ला भी उनके पीछे पीछे आश्रम तक आ गया। कई हफ्तों तक शुक्ला जो था गांधी जी का साइड नहीं छोड़ रहा था, ठीक है। गांधी जी जहाँ भी जा रहे थे उनके पीछे पीछे जा रहे थे और बोलते थे कि फिक्स अ डेट, कि आप एक डेट तो निकालिए, ही बेग्ड, ठीक है, ऐसे करके बोलता है। Impressed by the sharecropper's tenacity and, uh, story, story, Gandhi said, तो गांधी जी देखे कि ये व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा टेनेशियस है, काफ़ी ज़्यादा डिटरमाइंड है, रिजोल्यूट है, ठीक है, ये जल्दी गिव अप नहीं कर रहा है, ये अपने कॉज को लेके काफ़ी ज़्यादा सीरियस है, ठीक है। तो इस चीज़ को देखे गांधी जी काफ़ी इंप्रेस हो जाते हैं इस शेयर क्रॉपर यानी राजकुमार शुक्ला से, और बोलते हैं कि मुझे कलकत्ता जाना है इस इस तारीख को, ठीक है, तुम एक काम करो, तुम वहाँ पे आओ, मुझसे मिलो और मुझे कलकत्ता से कहाँ ले चलो, अपने डिस्ट्रिक्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट लेके चलो, ठीक है। फिर क्या होता है कि मंथ पास्ट, महीनों गुजर जाते हैं और कोलकाता वाला जो डेट है वो आ जाता है। शुक्ला यानी Rajkumar Shukla was sitting on his haunches at the appointed spot in Calcutta where Gandhi arrived. तो शुक्ला जो था ठीक कलकत्ता में उस डेट में पहुंच के, ठीक है, उस एक जगह पे हॉन्चेस पे वेट कर रहा था। आप इस पिक्चर पर देख सकते हैं, इस पोजीशन में बैठ के वेट कर रहा था, ठीक है। तभी गांधी जी आते हैं और वो आप अपना प्रोग्राम कंप्लीट करते हैं। शुक्ला तब तक इंतजार कर रहा होता है गांधी जी का ताकि वो फ्री हो तो वो उनको अपने डिस्ट्रिक्ट लेके जाए। Then the two of them boarded a train. फिर दोनों ही, दोनों कौन, राजकुमार शुक्ला और गांधी जी, दोनों ही एक ट्रेन पकड़ते हैं for the city of Patna in Bihar, ठीक है, पटना जाने के लिए। वहाँ पे शुक्ला क्या करते हैं, गांधी जी को एक वकील के घर ले जाते हैं। उस वकील का नाम होता है राजेंद्र, राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, इनको तो आप जानते होंगे। राजेंद्र प्रसाद कौन है, हम इंडिया के फर्स्ट प्रेसिडेंट है, है कि नहीं, और साथ ही साथ कांग्रेस पार्टी के भी आगे चल के प्रेसिडेंट बने थे।
तो राजकुमार शुक्ला गांधी जी को राजेंद्र प्रसाद के घर लेके जाते हैं पटना में, ठीक है। राजेंद्र प्रसाद क्या थे? लॉयर थे, ठीक है। तो पता चलता है कि राजेंद्र प्रसाद तो शहर से बाहर गए हुए हैं, लेकिन सर्वेंट जो थे, उनके जो नौकर थे, उनको ये मालूम था कि ये राजकुमार शुक्ला एक काफ़ी पुअर पीजेंट है, ठीक है, जो कि उनके मास्टर यानी राजेंद्र प्रसाद को हेल्प करने के लिए परेशान करता रहता था, ठीक है। मतलब ये राजकुमार शुक्ला राजेंद्र प्रसाद के पास कई बार जा चुका है, इसलिए उनके जो नौकर है वो राजकुमार शुक्ला को काफ़ी अच्छे तरीके से जानते हैं। इसलिए वो लोग क्या करते हैं, देखिए, सो दे, दे यानी ये जो सर्वेंट्स है, let him stay on the ground. वो बोलते हैं कि ठीक है तुम ग्राउंड पे सो जाओ, राजकुमार शुक्ला को बोलते हैं, ठीक है, अपने साथी के साथ, मतलब गांधी जी के साथ तुम अपने ग्राउंड पे सो जाओ, ठीक है। और ये जो सर्वेंट है ये लोग गांधी जी को भी एक कोई दूसरा पीजेंट समझ लेते हैं, ठीक है। But Gandhi ji was not permitted to draw water from the well lest some drops from his bucket pollute the entire source. Gandhi ji को ये अलाउ नहीं किया गया था कि आप उस कुएं से पानी निकाल पाए। क्यों? क्योंकि अगर गांधी जी कुएं से पानी निकालेंगे तो उनके अगर बाल्टी से एक दो बूंद भी अगर उस कुएं में गिर गया तो वो पूरा कुआं जो है पॉल्यूट हो जाएगा। तो अनटचेबिलिटी वाला सीन चल रहा था उस समय में, ठीक है। उनको कैसे पता भी चलता कि गांधी जी जो, जो थे वो अनटचेबल नहीं थे, मतलब गांधी जी टचेबल थे, उनको ये बात तो मालूम नहीं था। उनको किनको मतलब ये सर्वेंट्स को मालूम नहीं था, ठीक है। फिर आगे देखिए, Gandhi ji decided to go first to Muzaffarpur, समझ गए, which was en route to Champaran to obtain more complete information about conditions than Shukla was capable of imparting. Gandhi ji decide करते हैं कि वो पहले कहाँ जाएंगे, मुजफ्फरपुर जाएंगे। क्यों? क्योंकि चंपारण जाते वक्त ही मुजफ्फरपुर रास्ते में पड़ता है। ऑन इन रूट का मतलब होता है ऑन द वे टू, ठीक है। मुजफ्फरपुर इसलिए जाएंगे क्योंकि उनको कंडीशंस के बारे में और अच्छा जानकारी मिलेगा, क्योंकि शुक्ला उनको अच्छे से बता नहीं पा रहा था, क्योंकि शुक्ला तो उतना पढ़ा लिखा था नहीं, ठीक है। तो परिस्थिति को अच्छे से समझने के लिए महात्मा गांधी पहले कहाँ जाते हैं, मुजफ्फरपुर जाते हैं। इसको आप याद कीजिएगा, ठीक है। पहले क्या था, कलकत्ता में वो स्पीच खत्म किए, फिर ट्रेन पकड़ के दोनों लोग कहाँ पे आए, पटना में आए, एक लॉयर के घर में। लॉयर का नाम क्या है, राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। यहाँ पे ये डिसाइड करते हैं कि वो कहाँ जाएंगे, मुजफ्फरपुर जाएंगे, क्योंकि मुजफ्फरपुर रास्ते में ही पड़ता है चंपारण के, ठीक है। He accordingly sent a telegram to Professor J.B. Kripalani of the Arts College in Muzaffarpur. तो मुजफ्फरपुर में एक आर्ट्स कॉलेज है, ठीक है। तो वहाँ के एक प्रोफेसर है, एक टीचर है, जिसका नाम है जे प्रोफेसर जे बी कृपलानी, ठीक है। तो महात्मा गांधी उनको एक टेलीग्राम भेजते हैं, ठीक है।
Whom he had seen at Tagore Shanti Niketan school. Mahatma Gandhi ji इस प्रोफेसर को कैसे जानते हैं? क्योंकि इनका मुलाकात इनसे हुआ था कब, कहाँ पे? टैगोर शांति निकेतन स्कूल में, कोलकाता में, ठीक है। तो ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है इसको याद करना, आप सिर्फ इतना ही समझ के छोड़िए कि गांधी जी मुजफ्फरपुर जाने के लिए रेडी हो गए हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इन्हें कंडीशन अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। मुजफ्फरपुर में इनका जान पहचान का आदमी कौन है? तो जे बी कृपलानी है, जो कि एक आर्ट्स कॉलेज के प्रोफेसर है। इतना ही बात समझे, ठीक है। The train arrived at midnight fifteen April nineteen hundred seventeen. तो वो ट्रेन में बैठ के मुजफ्फरपुर पहुंच जाते हैं। मुजफ्फरपुर कब पहुंचते हैं? पंद्रह अप्रैल नाइनटीन हंड्रेड सेवनटीन में, ठीक है। वहाँ पे कृपलानी अपने कई सारे स्टूडेंट्स के साथ वेट कर रहे थे गांधी जी को रिसीव करने के लिए, ठीक है। Gandhi stayed there for two days in the home of Professor Malkani, a teacher in the government school. अब गांधी जी मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर में पहुंच गए, ठीक है। तो वहाँ पे स्टे कहाँ पे करेंगे? तो एक और प्रोफेसर है जिनका नाम है प्रोफेसर मलकानी, ये गवर्नमेंट स्कूल के टीचर थे, ठीक है। उनके घर में गांधी जी ने दो दिन स्टे किया, ठीक है। कंफ्यूज मत होइएगा। देखिए मुजफ्फरपुर जाना है महात्मा गांधी जी को, ठीक है, तो वो ट्रेन पकड़ के मुजफ्फरपुर पहुंच गए पंद्रह अप्रैल को, ठीक है। उन्होंने, उनको रिसीव करने के लिए कौन आया हुआ है? प्रोफेसर जे बी कृपलानी, ठीक है। लेकिन इनके घर में वो स्टे नहीं करते, वो स्टे करते हैं किसी और प्रोफेसर के घर में जिसका नाम है प्रोफेसर मलकानी, ठीक है। एक गवर्नमेंट स्कूल के टीचर थे, समझे यहाँ तक। उन, उस समय में ये एक काफ़ी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ था, ठीक है। क्यों? क्योंकि क्या चीज़ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी था? देखिए, for a government professor to harbour a man like me, कोई भी एक सरकारी प्रोफेसर है वो मेरे जैसे इंसान को अपने घर में रख रहा है, ये काफ़ी भारी चीज़ था उस समय में, ठीक है। In small localities the Indians were afraid to show sympathy for advocates of home rule. छोटे छोटे शहरों में तो जो इंडियंस थे वो काफ़ी डरते थे उनको, उनके प्रति सिंपैथी दिखाने से, जो कि होम रूल के सपोर्टर थे। होम रूल मतलब ये एक मान लीजिए बहुत बड़ा लैंड एरिया है, मतलब पूरा कंट्री है, एक मेन गवर्नमेंट है यहाँ पे, तो होम रूल का मतलब किसी छोटे स्टेट में अपना ही रूल चलाना, ठीक है, इसको बोलते हैं होम रूल, समझ रहे। तो अगर कोई भी इंसान जो होम रूल को फेवर करता था उस इंसान को ब्रिटिशर लोग काफ़ी बुरी तरीके से पनिश करते थे, ठीक है। तो यहाँ पे महात्मा गांधी तो होम रूल के सपोर्टर थे, एडवोकेट थे, ठीक है। एडवोकेट यहाँ पे बोलने का मतलब सपोर्टर, ठीक है। महात्मा गांधी होम रूल के सपोर्टर थे, तो ये जो गवर्नमेंट प्रोफेसर है, ठीक है, ये लोग महात्मा गांधी को अपने घर में रख रहे हैं, तो ये काफ़ी एक रिस्की चीज़ था, उनको उनका जॉब भी जा सकता था, ठीक है। लेकिन फिर भी ये लोग महात्मा गांधी को सपोर्ट करते हैं, वही बात यहाँ तक लिखा है, समझे।
फिर आगे देखिए, the news of Gandhi's advent and of the nature of his mission spread quickly. Gandhi ji आए हुए हैं और वो किस मिशन पे आए हुए हैं, ये सब जो न्यूज़ है ये काफ़ी तेज़ी से फैल गया मुजफ्फरपुर से लेके चंपारण तक, ठीक है। तो चंपारण के जितने भी शेयर क्रॉपर थे, जितने भी पीजेंट थे राजकुमार शुक्ला की तरह, ठीक है, वो लोग पैदल चलकर या फिर कोई भी कन्वेंस, बैलगाड़ी, ठीक है, जो भी गाड़ी उड़ी में बैठ के आए टू सी देयर चैम्पियन, यानी महात्मा गांधी को देखने के लिए आए सब, ठीक है। Muzaffarpur lawyers called on Gandhi to brief him. Muzaffarpur के जो लॉयर्स थे, कॉल्ड ऑन का मतलब होता है विजिटेड, ठीक है, वो लोग गांधी जी को विजिट किए ब्रीफ हिम मतलब उनको यहाँ का परिस्थिति बताने के लिए। गांधी जी मुजफ्फरपुर आए थे इसलिए क्योंकि वो यहाँ का कंडीशन समझना चाहते थे, तो ये लॉयर्स सब आके वो यहाँ का कंडीशन उनको बताते हैं, ठीक है। ये lawyers frequently represented peasant group in court. अगर कोई बवाल हो जाए तो ये लॉयर्स ही थे जो पीजेंट को रिप्रेजेंट करते थे कोर्ट में, ठीक है। तो ये सभी लॉयर्स गांधी जी को केसेस के बारे में बताते हैं और कितना फ़ी वो लेते थे, चार्ज करते थे, उसके बारे में सभी लॉयर्स गांधी जी को बताते हैं, ठीक है। तो फीस सुनकर गांधी जी काफ़ी डांटते हैं, चाइडेड यानी स्कोल्डेड, काफ़ी डांटते हैं लॉयर्स को क्योंकि ये लोग काफ़ी बड़ा अमाउंट ऑफ फी कलेक्ट कर रहे थे शेयर क्रॉपर से, ठीक है। ही सेड, और पूरा कंडीशन को समझने के बाद गांधी जी बोलते हैं कि मैं इस कंक्लूजन में पहुंचा हूं कि अब हमें लॉ कोर्ट जाना बंद कर देना चाहिए, ठीक है, क्योंकि लॉ कोर्ट जाके कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा है। ऐसे केसेस को हम कोर्ट ले जाके कुछ ज़्यादा अच्छा काम नहीं कर रहे, क्योंकि पीजेंट्स जो है यहाँ पे मेन प्रॉब्लम क्या है, पीजेंट्स को क्रश किया जा रहा है, दबाया जा रहा है, और पीजेंट्स के मन में डर बैठ गया है, ठीक है, फियर बैठ गया है। तो इस असली प्रॉब्लम यही है, ठीक है, क्योंकि पीजेंट्स काफ़ी डरे हुए हैं, इनको दबाया जा रहा है, प्रॉब्लम ये है। तो ये प्रॉब्लम कोर्ट में सॉल्व नहीं होगा, इसके लिए लॉ कोर्ट जो है वो यूजलेस है, ठीक है। असली सॉल्यूशन इसका ये है, the real relief for them is to be free from fear. असली सॉल्यूशन ये है कि इनके अंदर से डर निकालना है, ये हो जाएगा तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। और यही लाइन इस स्टोरी का मेन लाइन है, समझे कि नहीं, पूरा थीम है यही। चलिए आगे देखिए, मामला क्या था चंपारण का वो यहाँ पे अब बताया गया है। Most of the arable land in the Champaran district was divided into large estates owned by Englishmen. Arable यानी कल्टीवेबल लैंड। चंपारण डिस्ट्रिक्ट के ज़्यादातर जो ज़मीन थे ना, उसको बड़े-बड़े स्टेट्स यानी बड़े-बड़े ज़मीनों में रखा हुआ था, ठीक है। और ये बड़े-बड़े ज़मीन को कौन ओन करके रखे हुए थे, इंग्लिशमैन, अंग्रेज लोग ओन करके रखे हुए थे। और इस बड़े-बड़े ज़मीनों में इंडियन टेनेंट्स, ठीक है, ये काम करते थे, ठीक है, ज़मीन में काम करेंगे, बदले में कुछ रेंट पे करेंगे, ठीक। The chief commercial crop was indigo. और इस एरिया में जो मेन कमर्शियल क्रॉप था, मतलब ऐसा क्रॉप जिसको मार्केट में बेचा जा सके, ठीक है, वो था Indigo. इसी के ऊपर तो स्टोरी है, ठीक है।
द लैंडलॉर्ड्स, जो ज़मीन के मालिक थे, ये इंग्लिश मैन, ये लोग टेनेंट्स को ये फोर्स करते थे कि ये लोग थ्री ट्वेल्व यानी फिफ्टीन परसेंट ज़मीन पे Indigo ग्रो करे और surrender the and surrender the entire indigo harvest as rent, और, और जितना भी Indigo फसल होता है, जितना भी हार्वेस्ट होता है, उसको रेंट के रूप में उन्हें जमा कर दे। देखिए कॉन्सेप्ट समझिए, ये मान लीजिए बहुत ही बड़ा ज़मीन है, बहुत ही बड़ा ज़मीन को क्या बोलते हैं, स्टेट्स बोलते हैं। इसके ऑनर कौन है, इंग्लिश मैन है, ठीक है। यहाँ पे मेन कमर्शियल क्रॉप क्या है, Indigo है, समझ रहे हैं। तो ये जो लैंडलॉर्ड थे ये लोग पीजेंट को, टेनेंट्स को या फिर पीजेंट्स को फोर्स करते थे कि वो लोग थ्री ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी इसको सॉल्व करेंगे तो पंद्रह आएगा, ठीक है। पंद्रह परसेंट ज़मीन पर, ज़मीन का मान लीजिए इतना सारा हिस्सा, इस ज़मीन पर क्या ग्रो करना है आपको, Indigo ही ग्रो करना है, ऐसा इंग्लिश मैन फोर्स करते थे इन टेनेंट्स को, ठीक है। और Indigo ग्रो करने के बाद जो भी Indigo फसल हुआ ये पूरा Indigo को दे देना है इस इंग्लिश मैन यानी लैंडलॉर्ड को, ठीक है, एज अ रेंट, समझ रहे हैं। क्योंकि Indigo उस समय में काफ़ी मतलब प्रॉफिटेबल था ग्रो करना, समझ रहे हैं, इसको बेचेंगे तो अच्छा खासा दाम मिलता था। This was done by long term contract, और ये इसके लिए काफ़ी एक लंबे समय के लिए कॉन्ट्रैक्ट साइन किया जा चुका था, ठीक है। मतलब पीजेंट्स चाह के भी इस चक्रव्यूह से नहीं निकल पा रहे थे, समझे। तो यहाँ तक तो मामला ठीक था, अब मामला गड़बड़ यहाँ पे हुआ। देखिए, presently the landlords learn that Germany had developed synthetic indigo. ये जो इंग्लिश मैन थे, बड़े बड़े जो लैंडलॉर्ड्स थे, इनको ये बात पता चला कि जर्मनी जो है उन्होंने सिंथेटिक Indigo बनाना शुरू कर दिया है। सिंथेटिक मतलब मैन मेड, ठीक है, फैक्ट्री में अब Indigo बन रहा है, अब इतना फार्मिंग करने का जरूरत नहीं है, ठीक है, ब्लू कलर फैक्ट्री में भी बन रहा था। इसीलिए वो लोग क्या करते हैं, वो लोग यानी ये इंग्लिश मैन लोग क्या करते हैं, obtained agreements from sharecroppers to pay them compensation for being released from the 15% arrangement. ये इंग्लिश मैन लोग सभी टेनेंट्स को बुलाते हैं और बोलते हैं कि चलो आज से हम तुमको इस 15% अरेंजमेंट से फ्री करते हैं, ठीक है, लेकिन इसके बदले तुम्हें क्या करना पड़ेगा, कुछ कंपनसेशन पे करना पड़ेगा। इतना रुपया दो तो तुम्हें 15% अरेंजमेंट से फ्री कर देंगे। अब तुम पूरे ज़मीन पर जो मर्जी वो उगा सकते हो, ये ज़रूरी नहीं है कि तुम 15% में Indigo उगाओ, ठीक है, लेकिन इसके लिए तुम्हें क्या देना पड़ेगा, कंपनसेशन, समझे। तो यहाँ पे समझ रहे कितना गलत हो रहा है टेनेंट्स के साथ। चलिए फिर आगे देखिए, अब चूंकि ये शेयर क्रॉपिंग अरेंजमेंट जो था, ये 15% जो अरेंजमेंट था, ये काफ़ी इरिटेबल था, अर्कसम था पीजेंट के लिए। पीजेंट्स काफ़ी परेशान होते थे इस अरेंजमेंट से, ठीक है। तो इसीलिए ज़्यादातर पीजेंट्स क्या करते हैं, काफ़ी विलिंगली इस एग्रीमेंट को साइन कर देते हैं कि चलो ठीक है, हम आपको कुछ कंपनसेशन दे देते हैं, हमें इस अरेंजमेंट से फ्री करो, ठीक है। और कुछ पीजेंट्स ऐसे भी थे जो इसको साइन नहीं करते हैं, तो वो लोग लॉयर्स को हायर करते हैं, ठीक है, कोर्ट में केस लड़ने के लिए। और जो लैंडलॉर्ड्स थे ये बड़े बड़े गुंडे को हायर करते हैं लड़ने मारने के लिए, ठीक है।
मीनवाइल, अब इसी के बीच क्या होता है, ये जो इन्फॉर्मेशन था, ऊपर हमने जो ये बात देखा था कि जर्मनी ने सिंथेटिक Indigo बनाना शुरू कर दिया है, ये बात सिर्फ लैंडलॉर्ड्स को ही मालूम था इस समय तक, ठीक है। जो हमारे टेनेंट्स है, पीजेंट्स है, इनको मालूम नहीं था ये बात। धीरे धीरे ये बात टेनेंट्स को भी पता चल गया, ठीक है। वही बात यहाँ पे लिखा है कि मीनवाइल द इंफॉर्मेशन, ये जो इन्फॉर्मेशन था सिंथेटिक Indigo के बारे में, ये इन गवार पीजेंट्स को भी मालूम चल गया जिन्होंने साइन, जो साइन ऑलरेडी कर चुके थे। तो ये लोग सोचने लगे अरे हमारे साथ तो धोखा हुआ है, ठीक है। तो अब ये लोग चाहते थे कि इनको उनका पैसा वापस मिले, जो कंपनसेशन इन्होंने पे किया था वो कंपनसेशन इन्हें वापस मिले। बातें अगर नहीं समझ रहे? तो यही पूरा लोचा था चंपारण में, ठीक है। और इसी पॉइंट में गांधी जी अराइव करते हैं चंपारण में। गांधी जी मुजफ्फरपुर से निकल गए, ये सारा मामला समझ के अब पहुंच गए कहाँ, चंपारण में। समझ में आ रहा है? चलिए आगे देखते हैं। आगे देखने से पहले यहाँ पे एक क्वेश्चन था, ये रहा, ये क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश कीजिए। Number A MCQ, Rajkumar Shukla was, Rajkumar Shukla क्या था, एक शेयर क्रॉपर था, यही हो जाएगा। डेलीगेट नहीं था, पॉलिटिशियन नहीं था, लैंडलॉर्ड भी नहीं था। राजकुमार शुक्ला वॉज पुअर भी था, फिजिकली स्ट्रांग नहीं था, इलिटरेट भी था, ठीक है, ये भी राइट है, ये भी राइट है। चलिए आगे देखते हैं। और इस चैप्टर का जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर है वो आपको मेरे वेबसाइट पे मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप प्रिपेयर कर लेंगे। अभी आप इस स्टोरी को समझिए। हे यानी Gandhi ji began by writing to get the by trying to get the facts. Gandhi ji सबसे पहले सारे फैक्ट्स को इकट्ठा करते हैं। फर्स्ट गांधी जी या इसको इनको विजिट करते हैं, the secretary of the British landlord association, ठीक है, यहाँ पे विजिट करते हैं। सेक्रेटरी बोलते हैं कि हम आपको कोई जानकारी नहीं दे सकते क्योंकि आप एक बाहर वाले हैं, आउटसाइडर है, ठीक है। गांधी जी बोलते हैं नहीं, हम आउटसाइडर नहीं है, लेकिन तभी भी उनको कोई ज़्यादा जानकारी मिलता नहीं है। फिर गांधी जी यहाँ पे जाते हैं, the British official commissioner of the Tirhut division, यहाँ पे जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे जाने के बाद यहाँ के जो कमिश्नर थे वो गांधी जी को बोलते हैं, धमकाते हैं, ठीक है, गांधी जी को धमकाते हैं कि और एडवाइस देते हैं कि तुम अभी के अभी तुम तिरहुत छोड़ दो, ठीक है, क्योंकि देखिए तिरहुत डिवीज़न के अंदर ही चंपारण डिस्ट्रिक्ट आता था, तो यहाँ के जो कमिश्नर थे वो गांधी जी को डराते धमकाते हैं कि तुम तिरहुत छोड़ के चले जाओ, लेकिन गांधी जी नहीं जाते हैं, ठीक है। Instead he proceeded to Motihari, the capital of Champaran. Gandhi ji पहले आते ही दो जगह जाते हैं, एक तो ये और दूसरा ये, दोनों ही जगह कुछ खास रिजल्ट आता नहीं है, तो फाइनली गांधी जी मोतिहारी जाते हैं। मोतिहारी क्या है, क्या चंपारण का कैपिटल है, समझे। गांधी जी के साथ साथ कुछ लॉयर्स भी हैं, ठीक है, जो उनको उनके साथ अकम्पनी कर रहे हैं, उनके साथ जा रहे हैं। At the railway station a vast multitude greeted Gandhi ji. तो गांधी जी जब मोतिहारी पहुँचे, रेलवे स्टेशन, रेलवे स्टेशन में पहुँचे, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा भीड़ इकट्ठा हो गया गांधी जी को देखने के लिए, ठीक है। गांधी जी एक घर में जाते हैं और उसी को as a head quarter use करते हैं और वहीं से अपना पूरा इन्वेस्टिगेशन चालू करते हैं, ठीक है, सारा सबूत इकट्ठा करते हैं जो भी। तभी एक रिपोर्ट आता है, मतलब एक खबर आता है कि किसी एक पीजेंट को काफ़ी बुरी तरीके से पीटा गया है पास के विलेज में। गांधी जी सोचते हैं कि चलो देख के आते हैं किसको मारा गया, ठीक है, क्यों मारा गया। अगली सुबह वो एक हाथी पे बैठ के जा रहे होते हैं इस पीजेंट को देखने के लिए, ठीक है। ज़्यादा दूर वो नहीं गए होते हैं कि तभी क्या होता है कि एक पुलिस सुपरिटेंडेंट का जो मैसेंजर है वो उनको ओवरटेक करता है और उनको ऑर्डर देता है कि आप अभी कभी टाउन चलिए, ठीक है, उनके कैरेज में, गाड़ी में बैठ के, ठीक है। गांधी जी कंप्लाई, गांधी जी उस ऑर्डर को मान लेते हैं, ठीक है। गांधी जी उनके गाड़ी में बैठ के, कैरेज में बैठ के टाउन जाते हैं। तो मैसेंजर उनको घर तक ले जाता है और घर ले जाने के बाद उन्हें एक ऑफिशियल नोटिस थमा देता है। उस ऑफिशियल नोटिस में लिखा होता है कि क्विट चंपारण इमीडिएटली। गांधी जी को यह ऑर्डर दिया गया है कि आप जल्दी से जल्दी चंपारण छोड़ के चले जाएं। गांधी जी उस ऑर्डर में साइन, उस नोटिस में साइन करते हैं और साइन करके लिख देते हैं कि वो इस ऑर्डर को डिसओबे करेंगे, मतलब इस ऑर्डर को नहीं मानते वो, ठीक है। इन कॉन्सिक्वेंस, तो इसका रिजल्ट ये होता है कि गांधी जी को एक समन, एक बुलावा आ जाता है कि आप अगले दिन कोर्ट में पेश होइए, क्योंकि आपने एक ऑफिशियल ऑर्डर को ठुकरा दिया, सरकारी ऑर्डर को आपने नहीं माना है, तो आप कोर्ट में आइए, ठीक है। तो देखिए सीन कैसे शिफ्ट हो रहा है। हमने यहाँ पे देखा कि गांधी जी मोतिहारी में एक घर में इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे, ठीक है। एक पीजेंट को पीटा गया, ये न्यूज़ आया तो गांधी जी उसे मिलने जा ही रहे थे कि एक पुलिस सुपरिटेंडेंट का मैसेंजर उन्हें ओवरटेक करके एक नोटिस थमाता है। गांधी जी उस नोटिस को डिसोबे करते हैं, तो इसलिए उन्हें कोर्ट में अब समन्स, समन किया गया है, ठीक है। या फिर समन्स है, ये एक नाउन होता है, सिर्फ समन लिखेंगे बिना इसका तो वो वर्ब होगा। समन मतलब बुलाना, ठीक है, और समन्स मतलब बुलावा। चलिए, All night Gandhi remained awake, तो उस पूरी रात गांधी जी जागे रहे। वो टेलीग्राफ किए राजेंद्र प्रसाद को, ठीक है, कि आप आइए बिहार से यहाँ पे आइए, ठीक है, अपने जितने भी इन्फ्लुएंशियल, आपके जितने भी पावरफुल फ्रेंड्स हैं सबको लेके आइए यहाँ पे, ठीक है। साथ ही साथ उन्होंने अपने आश्रम में भी कुछ इंस्ट्रक्शन भेजवाया। He wired a full report to the viceroy. Wired मतलब यही टेलीग्राफ के जरिए ही उन्होंने पूरा रिपोर्ट जो है वाइसराय को भेजाया कि यहाँ पे ऐसा ऐसा मामला हो रहा है। Morning found the town of Motihari black with peasants. सुबह सुबह मोतिहारी का ऐसा सीन था कि पूरा काला हो गया था पीजेंट से। काला मतलब सबका काले काले सिर जो बाल है, ठीक है, वो दिख रहे थे, सिर्फ मुंडी दिख रहा था यहाँ पे, पूरा मोतिहारी पीजेंट से भर गया था। देट ये पीजेंट्स को गांधी जी के बारे में उतना तो मालूम नहीं था क्योंकि गांधी जी, गांधी जी साउथ अफ्रीका से आए हुए थे, है कि नहीं। पहले गांधी जी साउथ अफ्रीका में एक लॉयर थे, वकील थे। तो इन आ, पर इन जो इलिटरेट जो पीजेंट्स है इनको तो गांधी जी का उतना रिकॉर्ड के बारे में मालूम नहीं है। इन पीजेंट को सिर्फ इतना बात मालूम है कि एक महात्मा करके कोई है जो कि ट्रबल में है, ये महात्मा इन पीजेंट्स को हेल्प करना चाहता है और ये महात्मा अभी दिक्कत में है। बस इतना ही बात सुन के ये पूरे पीजेंट्स आ गए मोतिहारी में इनको हेल्प करने के लिए, ठीक है।
Their spontaneous demonstration in thousands around the court house was the beginning of their liberation from fear of the British. बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है ये। देयर यानी इन जो पीजेंट्स का स्पॉन्टेनियस डेमोन्स्ट्रेशन, अचानक से जो ये लोग इतना भीड़ इकट्ठा कर लिए, ठीक है, हज़ारों की तादाद में कोर्ट हाउस के बाहर, तो ये भीड़ में एक ताकत पैदा हो गया, क्योंकि सबका एम ये है कि सबको ब्रिटिशर के खिलाफ लड़ना है, ठीक है। पहला बार ऐसा भीड़ इकट्ठा हो रहा था, तो यहीं पे शुरुआत हो गया द लिबरेशन फ्रॉम फियर, उस डर से आज़ादी का शुरुआत हो गया, ठीक है। किसके खिलाफ डर? ब्रिटिश के जो, ब्रिटिश के खिलाफ जो डर था, ठीक है, उस डर से आज़ादी मिलना शुरू हो गया यहाँ पे, समझे। और हमने यहाँ पे भी देखा था कि गांधी जी ने इस पूरे प्रॉब्लम का समाधान यही बताया था कि कोर्ट जाके ज़्यादा फ़ायदा नहीं है, क्योंकि असली लड़ाई क्या है, डर से जीतना, ये है असली लड़ाई, है कि नहीं। तो जब ये लोग सब एक साथ इकट्ठा हुए तो ये लोग थोड़ा थोड़ा डर पे काबू पाना सीख गए, समझे। फिर आगे देखिए, the officials felt powerless without Gandhi's cooperation. तो गांधी जी जब कोर्ट आए हुए थे, उनको कोर्ट बुलाया गया था ना मोतिहारी के, तो वहाँ पे जो ऑफिशियल्स थे ये काफ़ी बेबस फील कर रहे थे। इनको पत-, समझ में आ गया था कि जब तक गांधी जी इन पीजेंट्स को कोई निर्देश नहीं देंगे तो ये पीजेंट्स तो कोर्ट का सुनवाई नहीं होने देंगे, ठीक है। He help them regulate the crowd. तो गांधी जी इन ऑफिशियल्स का हेल्प करते हैं भीड़ को संभालने के लिए, ठीक है। He was polite and friendly. अब ये देखिए गांधी जी का ये खास गुण था, काफ़ी पोलाइट, काफ़ी फ्रेंडली तरीके से सबको फ्रेंडली तरीके से ट्रीट करते थे, ठीक है। वो भीड़ को समझाते हैं कि ऐसा ऐसा बात है, ठीक है। और इन सब करने, चीज़ करने के दौरान गांधी जी एक कॉन्क्रीट प्रूफ दे रहे थे इन ऑफिशियल्स को, इन ब्रिटिशर्स को ये प्रूफ दे रहे थे कि देयर माइट, देयर यानी इन ब्रिटिश, ब्रिटिशर का जो माइट है, जो पावर है, जो कि अब तक, हिटर्टो का मतलब अनटिल नाउ, जो कि अब तक ड्रेडेड मतलब फियर्ड, फियर्ड, ठीक है, जिससे डरा जाता था, ये ब्रिटिशर का पावर से जब लोग अब तक जड़-, डरते थे, क्वेश्चन नहीं करते थे, इसी पावर को अब इंडियंस जो है चैलेंज करना स्टार्ट कर दिए हैं। समझ रहे हैं कि नहीं? यहाँ पे जो मोतिहारी के कोर्ट के बाहर इतना ज़्यादा भीड़ इकट्ठा हो गया कि ऑफिशियल संभाल नहीं पा रहे थे, समझ रहे? तो गांधी जी इस भीड़ को संभालते हैं और संभालने के दौरान ये मैसेज जाता है, सीन से, सिचुएशन से मैसेज जा रहा है कि ये जो ब्रिटिशर का पावर है ये थोड़ा अब डगमगा गया है, ठीक है। अब तक ये पावर से लोग डरते थे, क्वेश्चन नहीं करते थे, लेकिन अब ये पावर खतरे में है, समझ रहे हैं? क्योंकि लोग अगर आपस में मिल जाएंगे तो किसी को भी कुछ भी कर सकते हैं। The government was baffled, baffled यानी कंफ्यूज्ड, सरकार पूरा कंफ्यूज हो गई थी इतना भीड़ भाड़ देख के, ठीक है। द प्रोसिक्यूटर यानी जो गवर्नमेंट लॉयर थे, रिक्वेस्टेड, मतलब वो, वो लॉयर जो गवर्नमेंट की तरफ से लड़ रहे थे, ठीक है, उन्होंने रिक्वेस्ट किया जज को कि ये मैटर को, ये ट्रायल को पोस्टपोन कर दिया जाए, ठीक है, जब मामला ठंडा होगा तब इसका सुनवाई किया जाएगा। अपेरेंटली देख के तो ऐसा लग रहा था कि ये जो अथॉरिटीज़ थे, गवर्नमेंट अथॉरिटीज़, ये अपने सुपीरियर को कंसल्ट करना चाहते थे, ठीक है। मतलब यहाँ पे जो ऑथर जो लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं उसमें क्या है, सरकाजम है, ठीक है, वो व्यंग्य कस रहे हैं यहाँ पे।
देखिए, तो जैसे ही ये प्रोसिक्यूटर ने ट्राई, अ, पोस्टपोन करने का बात किया, गांधी जी ने क्या कर दिया, प्रोटेस्ट कर दिया। इससे पहले तक गांधी जी का एटीट्यूड क्या था, गवर्नमेंट जो भी बोल रही थी वो उसको लगभग एक्सेप्ट कर रहे थे, काम एक्सेप्टेंस का एटीट्यूड था, ठीक है। लेकिन जैसे ही ये पोस्टपोनमेंट का बात आ गया तो गांधी जी अब यहाँ पे प्रोटेस्ट कर दिए, ठीक है, against the delay. Gandhi ji एक स्टेटमेंट पढ़ते हैं, ठीक है, जिसमें वो माफ़ी मांगते हैं। वो बोलते हैं कि he was involve, he told the court in a conflict of duty. Gandhi ji बोलते हैं कि कोर्ट को कि वो कन्फ्लिक्ट ऑफ ड्यूटीज़ में पड़ गए थे, मतलब दो ड्यूटी उनके सामने आके खड़ा हो गया था। एक ड्यूटी क्या था, नंबर वन, वो लॉ को ब्रेक करके एक बैड एग्जाम्पल सेट नहीं करना चाहते थे। एक ड्यूटी था उनके सामने कि लॉ को मानना, लॉ को मानना मतलब उनको जो ये ऑर्डर दिया गया था कि ये नोटिस दिया गया था कि आप अभी कभी चंपारण छोड़ दो, उन्होंने ये नोटिस, अ, माना नहीं, ठीक है। तो ये नोटिस गवर्नमेंट का ऑर्डर नहीं मानना मतलब एक बैड एग्जाम्पल सेट होता है, ठीक है। तो उनके पास एक रास्ता ये था और दूसरा रास्ता ये था to render the humanitarian and national service, वो एक इंसानियत का और देशभक्ति का, अ, मतलब सेवा करे, ठीक है, उसको फॉलो करे, for which he had come, और यही उनका आने का मकसद है। कहाँ पे, इंडिया में। कहाँ से आए हैं वो, साउथ अफ्रीका से, ठीक है। तो दो उनके पास ऑप्शन था, तो वो किसको चुनते हैं, गवर्नमेंट का ऑर्डर फॉलो करे या फिर इंसानियत का ऑर्डर फॉलो करे। तो उन्होंने डिसाइड किया कि he disregarded the order to leave, Champaran छोड़ने का जो ऑर्डर था उन्होंने उसको डिसरिगार्ड किया, इसलिए नहीं क्योंकि उनके मन में कोई रेस्पेक्ट नहीं है लॉफुल अथॉरिटी के लिए, बल्कि इसलिए क्योंकि वो इससे भी ऊपर जो लॉ होता है, गवर्नमेंट ने जो लॉ बनाया है उसके भी ऊपर एक लॉ है जिसको बोलते हैं द वॉइस ऑफ कॉन्साइंस, अंतरात्मा की आवाज़। आपका दिल जो बोल रहा है कि ये सही है और ये गलत, ठीक है, हम उस हायर लॉ को सुने। गांधी जी ऐसा स्टेटमेंट पढ़ते हैं और ये बोल के माफ़ी मांगते हैं, ठीक है, इससे कोर्ट से। देख रहे हैं गांधी जी का कितना अच्छा तरीका है बोलने का, मतलब उन्होंने कोर्ट का ऑर्डर माना नहीं, लेकिन इस तरीके से वो, अ, गिल्टी प्लीट कर रहे हैं कि कोर्ट भी उनको माफ़ कर देगा, समझ रहे। चलिए, इसको बोलते हैं लैंग्वेज का पावर। फिर आगे देखिए, he asked the penalty due, और इतना ही नहीं माफ़ी भी मांगते हैं और बोलते हैं कि चलिए आपका जो भी पेनल्टी है, जो भी जुर्माना है, हम वो भरने के लिए तैयार हैं, क्योंकि हमने ऑर्डर नहीं माना है, हम पेनल्टी भर देंगे, ठीक है। द मजिस्ट्रेट यानी जो जज थे उन्होंने अनाउंस किया कि वो जो भी सज़ा है वो दो घंटे के रिसेस यानी ब्रेक के बाद सुनाएंगे, ठीक है। और गांधी जी को कहा कि गांधी जी आप क्या कीजिए, ये दो घंटा का डिले के लिए आप दो घंटा के लिए बेल ले लीजिए, ठीक है, मतलब कुछ पैसा देके आप जमानत ले लीजिए, दो घंटा तक आप फ्री रह सकते हैं, उसके बाद जब फिर से कोर्ट सेशन बैठेगा तो आप फिर से आइएगा। तो गांधी जी रिफ्यूज़ कर दिए, बोले कि नहीं, हम ये दो घंटा का जमानत के लिए क्यों पैसा दें हम, ठीक है, आपको सुनाना है तो अभी ऑर्डर सुनाइए, ठीक है। तो जज ने भी बेबस होकर क्या किया, उन्होंने उनको रिलीज़ कर दिया विदाउट बेल, बिना बेल के ही जमानत दिया, ठीक है।
फिर दो घंटे बाद वापस ये कोर्ट रिकन्वेंड हुआ, फिर से स्टार्ट हुआ, ठीक है। और जज ने कहा कि वो अभी इस जजमेंट को डिलीवर नहीं करेंगे, ठीक है, वो कुछ दिन के बाद ही इस जजमेंट को, मतलब इस पर फैसला सुनाएंगे, ठीक है। तब तक उन्होंने कहा कि गांधी जी आप अपने लिबर्टी में रह सकते हैं, आप फ्री, फ्रीली कहीं भी जा आ सकते हैं, आप चंपारण में रह सकते हैं, ठीक है, लेकिन फाइनल जो फैसला है वो कुछ दिनों के बाद सुनाएंगे, ठीक है, ऐसा कोर्ट में हुआ। अब ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ब्रिज किशोर बाबू, मौलाना, अ, मौलाना मजहुर, Mazharul Haq and other several other prominent lawyers had arrived from Bihar. ये सभी महान लोग, सभी प्रोमिनेंट लॉयर्स थे, जाने माने वकील थे, ठीक है, ये सब लोग बिहार से आए। They conferred with, conferred with का मतलब होता है डिस्कस्ड विथ गांधी जी। उन्होंने गांधी जी के साथ डिस्कशन किया। गांधी जी उनसे पूछते हैं कि अगर मान लो कि मुझे जेल भेज दिया जाता है तब आप लोग क्या करोगे? गांधी जी इन सब लॉयर से पूछते हैं। तो ये सभी सी-, तो उसमें से एक सीनियर लॉयर जो थे इनमें से, वो रिप्लाई करते हैं कि वो यहाँ पे क्यों आए हैं? गांधी जी को एडवाइस करने के लिए। अब जब गांधी जी जेल चले जाएंगे तो ये अब किसको एडवाइस देंगे? उसलिए ये अपने अपने घर चले जाएंगे। कितना फालतू रिप्लाई दिया ये सीनियर लॉयर, ठीक है। ये सुन के तो महात्मा गांधी जी का दिमाग गर्म हो गया होगा। देखिए, तो गांधी जी पूछते हैं उस लॉयर से कि तुम लोग तो घर चले जाओगे, लेकिन इन शेयर क्रॉपर्स का क्या, इनके खिल-, खिलाफ जो अन्याय हो रहा है, इनजस्टिस हो रहा है, उसके बारे में क्या? तो सभी लॉयर्स आपस में कंसल्ट करते हैं, एक जगह जाके कंसल्ट करते हैं कि क्या किया जाए। तो उनमें से राजेंद्र प्रसाद जो थे has recorded the upshot of their consultation. Upshot यानी कंक्लूजन, जो भी सभी लॉयर्स ने डिस्कशन किया उसका क्या निष्कर्ष निकला, क्या सॉल्यूशन निकला, वो अपशॉट देने के लिए आए, ठीक है। राजेंद्र प्रसाद बोलते हैं कि दे थॉट, यानी सभी लॉयर्स ने आपस में ये डिसाइड किया है कि गांधी जी एक स्ट्रेंजर है इस जगह के लिए, ठीक है, वो बाहर से आए हैं, लेकिन तभी भी गांधी जी इस शेयर क्रॉपर के लिए जेल जाने तक के लिए रेडी है, ठीक है, for the sake of peasants. और अगर हम दूसरी तरफ, हम यहाँ के सिर्फ रेसिडेंट्स ही नहीं बल्कि हम इस लॉयर्स, इस पीजेंट्स के लिए एक लॉयर्स भी है, ठीक है, हम इनके, इनके लिए लड़ते भी हैं, इनसे फीस भी लेते हैं, ठीक है, तो हमारा क्या यह कर्तव्य नहीं है कि हम भी इनका हेल्प करें? क्या हम भी घर चले जाए क्या? ये तो काफ़ी शर्मनाक चीज़ होगा। It would be a shameful desertion, काफ़ी शर्मनाक डिसर्शन होगा। डिसर्शन का मीनिंग होता है act of leaving a place. हम अगर ये यहाँ से जाएंगे तो ये काफ़ी शर्मनाक चीज़ होगा। तो ऐसा सभी लॉयर्स डिस्कस करके बोलते हैं गांधी जी को, ठीक है। तो they accordingly went back to Gandhi and, uh, told him they were ready to follow him into jail. अच्छा, तो ये आपस में डिस्कशन करने के बाद ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कंक्लूजन निकालते हैं। कंक्लूजन निकालने के बाद सभी लॉयर्स गांधी जी के पास जाते हैं और बोलते हैं कि गांधी जी ठीक है, अगर आप जेल जाएंगे तो हम भी आपके साथ जेल जाएंगे, ठीक है, हम भी आपके साथ लड़ेंगे। बस ये सुन के गांधी जी बोलते हैं कि the battle of Champaran is won, Champaran का युद्ध जीत लिया, जीत लिया गया है, ठीक है। क्योंकि गांधी जी के लिए जीत क्या है, सबसे पहले फ्रीडम फ्रॉम फियर, डर से आज़ादी पाना ही जीत है। और उसके साथ साथ यहाँ पे हमें यूनिटी देखने को मिल रहा है। यूनिटी पीजेंट्स तो यूनाइट है ही, पीजेंट्स के साथ साथ जो लॉयर्स है अब वो भी यूनाइट हो गए हैं इस लड़ाई में, समझ रहे। जब इतना चीज़ हो गया है, फियर से भी आज़ादी मिल रहा है, यूनिटी भी मिल रहा है, तो चंपारण का लड़ाई अब लड़ा जा चुका, मतलब जीता जा चुका है, गांधी जी बोलते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद गांधी जी एक पीस ऑफ पेपर लेते हैं और उस पूरे ग्रुप को, लॉयर के ग्रुप को पेयर्स में बांट देते हैं और put down the order in which each pair was to court arrest. और ऑर्डर बनाते हैं कि पहले ये जोड़ा अरेस्ट होगा, फिर ये जोड़ा अरेस्ट होगा, फिर ये जोड़ा अरेस्ट होगा, ऐसे करके वो एक लिस्ट बनाते हैं, ठीक है। सेवरल डेज लेटर, कुछ दिनों बाद, Gandhi received the written communication from the magistrate. Gandhi ji के पास एक चिट्ठी आता है जज की तरफ से, ठीक है, मजिस्ट्रेट की तरफ से। उसमें ये इन्फॉर्म किया जाता है कि उस समय के जो, देखिए किसी भी कंट्री में एक तो गवर्नमेंट होती है, गवर्नमेंट के साथ साथ क्या होती है, कोर्ट, है कि नहीं। तो गांधी जी पे ये जो केस था ऑर्डर ना मानने का, ये केस किसने किया था, गवर्नमेंट ने किया था, ठीक है। तो ये कोर्ट में कौन है, मजिस्ट्रेट है, और गवर्नमेंट में कौन है, तो लेफ्टिनेंट गवर्नर, ठीक है। तो महात्मा गांधी को मजिस्ट्रेट का तरफ से एक चिट्ठी मिलता है, एक रिटर्न कम्युनिकेशन मिलता है, उसमें लिखा हुआ होता है कि जो लेफ्टिनेंट गवर्नर थे ना, यानी गवर्नमेंट के representative of the province, had ordered the case to be dropped. इन्होंने अपना केस वापस ले लिया, ठीक है। जब इन्होंने ही अपना केस वापस ले लिया तो अब ये क्या फैसला सुनाएंगे, है कि नहीं। तो इसीलिए केस गांधी गांधी जी उस केस से आज़ाद हो गए, समझ रहे। Civil disobedience had triumphed the first time in modern India. पहली बार सिविल डिसोबीडियंस मॉडर्न इंडिया में देखने को मिल रहा था और इसका जीत हो रहा था, समझ रहे। सिविल डिसोबीडियंस मतलब लोग पूरा पूरी सरकार को फॉलो नहीं करते हैं, ठीक है, लोग और डिसोबे करना, समझ रहे, लोगों का डिसोबे करना को क्या बोलते हैं, सिविल डिसोबीडियंस। तो मैटर समझिए, अभी आप चैप्टर में आप भटक गए होंगे, चैप्टर चल क्या रहा था, गांधी जी आए थे पीजेंट्स को, पीजेंट्स का साथ देने के लिए, है कि नहीं। फिर एक रिपोर्ट आया था बीच में कि एक पीजेंट को पीटा गया है, गांधी जी उसको देखने जा रहे थे, तभी उनको ऑर्डर मिलता है कि तुम चंपारण छोड़ के चले जाओ। गांधी जी इस ऑर्डर को मानने से मना कर देते हैं, तब उन पे ही एक केस हो जाता है। गांधी जी को समन मिलता है कि कोर्ट में आइए, ठीक है। तो कोर्ट में आके गांधी जी का वो, गांधी जी को पावर दिखाने का मौका मिल जाता है कि देखो हम लोग में भी पावर है, ठीक है, और लोगों को थोड़ा थोड़ा डर से आज़ादी मिलना शुरू हो जाता है, ठीक है। इसके बाद कोर्ट में ये सब बहसबाजी होता है, गांधी जी ऐसे करके माफ़ी मांगते हैं, तो फाइनली गांधी जी को यहाँ पे आज़ादी मिल जाता है। ये छोटा सा केस से गांधी जी आज़ाद हो गए, ठीक है। मेन लड़ाई क्या है, चंपारण का पीजेंट्स का लड़ाई है, ठीक है। अब वो देखिए, अब वो मैटर फिर से शुरू होता है यहाँ पे, देखिए।
Gandhi and the lawyers now proceeded to conduct a far flung inquiry into the grievances of the farmer. अब वापस फार्मर पे मुद्दा शिफ्ट हो रहा है। अब गांधी जी और सभी जो लॉयर्स थे अब पूरा पूरी अच्छे तरीके से जुट गए इंक्वायरी पे, ठीक है, कि फार्मर क्या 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 कंप्लेंट है इसके बारे में। Depositions by about 10,000 peasants were written down and notes made to other evidence. Depositions का मतलब होता है witness giving testimony under oath, मतलब गवाही देना, ठीक है। दस हज़ार पीजेंट्स का गवाही जो है, बयान जो है, उसको रिकॉर्ड किया गया, ठीक है, और नोट्स बनाया गया। सभी टाइप के डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट किए गए, ठीक है, कि पहले का कॉन्ट्रैक्ट क्या था, फिर अभी जो आ, कुछ फ़ी दे के वो फिफ्टीन परसेंट अरेंजमेंट से फ़ी फ्री किया गया था, उसका डॉक्यूमेंट कहाँ है, ये सब टाइप का डॉक्यूमेंट इकट्ठा किया गया, ठीक है। The whole area throbbed with the activity of the investigators and the vehement protest of the landlord. पूरा उस एरिया में, चंपारण वाले एरिया में, एक तरफ तो इन्वेस्टिगेटर थे जो इंक्वायरी किए जा रहे थे और दूसरी तरफ थे लैंडलॉर्ड्स और इनके द्वारा हायर किए गए जो ठग्स थे, ठीक है, उनका एक्टिविटी से पूरा एरिया जगमगा उठा था, मतलब काँप उठा था। फिर आगे देखिए, In June Gandhi was summoned to Sir Edward Gait the lieutenant governor. यहाँ पे जो लेफ्टिनेंट गवर्नर थे जिन्होंने अपना केस वापस ले लिया था, अब ये गांधी जी को बुलाते हैं एक दिन, ठीक है। इनका नाम है सर एडवर्ड गेट, ठीक है। Before he went he met, तो गांधी जी इनसे मिलने जाने से पहले क्या करते हैं, जो लीडिंग एसोसिएट्स थे उन सबसे मिलते हैं और फिर से एक डिटेल प्लान बनाते हैं सिविल डिसोबीडियंस करने का, ये सोच के कि अगर वो वापस ना आ पाए, अगर उनको वहीं पे मार दिया गया, वहीं पे अरेस्ट कर लिया गया, ठीक है, क्योंकि ये गवर्नर, लेफ्टिनेंट गवर्नर से मिलने जा रहे थे तो खतरा तो है, ठीक है, वो लोग कुछ भी कर सकते हैं इनको। तो पूरा डिटेल डिटेल प्लान बनाते हैं कि अगर वो लौट के वापस नहीं आए तो क्या क्या चीज़ करना है, इसके ऊपर डिटेल प्लान बनता है, ठीक है। तो इससे ये पता चल रहा है कि गांधी जी काफ़ी मतलब दूर का सोचते थे। Gandhi had four protracted interview with the lieutenant governor, who as a result appointed an official commission of inquiry into the indigo sharecropper situation. Gandhi ji इस लेफ्टिनेंट गवर्नर के साथ चार लम प्रोट्रैक्टेड मतलब लॉन्गर लॉन्गर देन यूजुअल, ठीक है, चार लंबे लंबे इंटरव्यू करते हैं, मुलाकात करते हैं और फाइनली इस मुलाकात से ये डिसीजन निकलता है कि एक ऑफिशियल कमीशन बैठाया जाएगा। ये कमीशन इंक्वायरी करेगा इस Indigo शेयर क्रॉपर के सिचुएशन के बारे में, ठीक है। इस कमीशन में तीन टाइप के मेंबर होंगे। सबसे पहले लैंडलॉर्ड्स, दूसरे होंगे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स और तीसरे होंगे हमारे गांधी जी। तो इस तीनों तीनों ही, ठीक है, तीन टाइप के मेंबर है। तो तीनों मेंबर में सिर्फ एक ही मेंबर ऐसा है गांधी जी, जो कि पीजेंट्स को रिप्रेजेंट कर रहे थे, क्योंकि लैंडलॉर्ड जो थे ये भी अंग्रेज थे, गवर्नमेंट ऑफिशियल ये भी अंग्रेज हैं, ठीक है, दोनों एक दूसरे को फेवर करेंगे। गांधी जी ही सिर्फ एक इकलौते रिप्रेजेंटेटिव थे पीजेंट के, समझ गए।
तो ये बात याद रखिएगा कि इस कमीशन में कौन-कौन थे। तो गांधी जी चंपारण में, तो ये सब चलता रहा, कमीशन अपना इंक्वायरी करता रहा। ये सब करते करते गांधी जी को चंपारण में लगातार सात महीने तक रहना पड़ गया, ठीक है। और then again for several shorter visits, इसके बाद गा-, गांधी जी चले गए और फिर फिर जरूरत पड़ा तब तब थोड़े थोड़े समय के लिए आते रहे चंपारण, ठीक है। तो ये विजिट जो था गांधी जी का चंपारण में, गांधी जी ने इसको कैजुअली लिया था कि चलो एक अनलेटर्ड पीजेंट यानी राम कुमार शुक्ला जिसका बात किया जा रहा है, अनलेटर्ड था मतलब इलिटरेट था वो, एक पीजेंट के बात सुन के गांधी जी यहाँ पे आए थे और उनका मामला सुलझाते सुलझाते गांधी जी का लगभग एक साल निकल गया गांधी जी के लाइफ का, ठीक है। The official inquiry assembled a crushing amount of evidence against the big planters. तो इंक्वायरी का नतीजा ये निकला, उस कमीशन जब ने जो इंक्वायरी किया उसका नतीजा ये निकला कि जो ये जो बड़े-बड़े प्लांटर्स थे ना स्टेट्स के लैंडलॉर्ड, ठीक है, ये लैंडलॉर्ड के खिलाफ कई सारे एविडेंस निकल के आए, ठीक है। और जब ये एविडेंस सबके सामने था तो सबको मानना ही पड़ा इन प्रिंसिपल कि सबको अब सभी पीजेंट्स को अब रिफंड करना पड़ेगा जो भी पैसा लिया गया है, ठीक है। तो ये सभी लोग जो कौन-कौन लोग लैंडलॉर्ड थे और जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स थे, ये सभी लोग गांधी जी से पूछते हैं कि how much we must pay, they asked Gandhi, हमें कितना रिफंड देना पड़ेगा। ये लोग तो सोच रहे थे कि गांधी जी क्या करेंगे, फुल रीपेमेंट मांगेंगे कि जितना पैसा लिए हो उतना तुम दे दो, वो पैसा जो तुमने इनलीगली और डिसीटफुली शेयर क्रॉपर से छीना है वो पैसा सारा, सारा का सारा पैसा वापस करो। लेकिन गांधी जी सारा पैसा नहीं मांग के क्या करते हैं, सिर्फ आधा पैसा, फिफ्टी परसेंट पैसा मांगते हैं, ठीक है। और, uh, there he seemed adamant, writes Reverend J H Hodge, a British missionary in Champaran who observed the entire episode at close range. एक व्यक्ति है यहाँ पे जिनका नाम है रेवरेंड जे एच हॉज, नाम नहीं भी याद करेंगे तो चलेगा, ठीक है, जो इस मामले को काफ़ी गहराई से ऑब्जर्व कर रहे थे, ठीक है। तो ये लिखते हैं कि जब गांधी जी ने फिफ्टी परसेंट मांगा ना, तो इस समय वो काफ़ी एडमेंट मतलब जिद्दी दिख रहे थे, ये फिफ्टी परसेंट से कम में गांधी जी अब नहीं मानने वाले थे, ठीक है। तो thinking probably that he would not give way, the representative of the planters offered to refund to the extent of twenty five percent. सभी लोगों ने सोचा कि गांधी जी ऐसे तो मानेंगे नहीं, तो जो प्लांटर्स के रिप्रेजेंटेटिव थे, जो लैंडलॉर्ड थे, गवर्नमेंट ऑफिशियल थे, उन्होंने एग्री किया कि चलो हम आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट दे देते हैं। गांधी जी मांगे कितना थे, फिफ्टी परसेंट, लेकिन ये लोग ट्वेंटी फाइव परसेंट देने के लिए रेडी है। और ये सभी लोग चौंक गए इस बात से कि जब गांधी जी इस पर एग्री कर गए, गांधी जी बोले ठीक है ट्वेंटी फाइव परसेंट तुम दे रहे हो तो वही ठीक है, ठीक है। तो इससे ये डेडलॉक एंड हो गया, ठीक है। अब आप भी सोच रहे होंगे कि क्या है, जब पूरा पूरा पैसा मांगना चाहिए था, एक तो हंड्रेड परसेंट मांगना चाहिए था, गांधी जी एक तो पहले ही झुक गए फिफ्टी परसेंट मांग के, ऊपर से जब उन्होंने ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफर किया तो गांधी जी उस पर भी एग्री कर गए। तो क्या गांधी जी काफ़ी डरपोक थे क्या, ऐसा आपके मन में सवाल आ रहा होगा। तो इसके पीछे गांधी जी का लॉजिक एक बार सुन लीजिए कुछ भी कंक्लूड करने से पहले। देखिए, The settlement was adopted unanimously by the commission. Gandhi ये जो सेटलमेंट था कि जो लैंड प्लांटर्स थे वो लोग 25% पैसा वापस देंगे पीजेंट को, ठीक है, ये सेटलमेंट सभी को, सभी ने एक्सेप्ट कर लिया। यूनैनिमसली का मतलब होता है बिना कोई सवाल किए, ठीक है, तो उन्होंने सारा, सारे लोगों ने ये, जो सेटलमेंट था उसको एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। अब गांधी जी यहाँ पे एक्सप्लेनेशन देते हैं कि उन्होंने क्यों 25% पे एग्री कर लिया, ठीक है। लिखते हैं कि the amount of refund was less important. Gandhi ji के नज़र में ये जो रिफंड अमाउंट है, पैसा बहुत कम इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बल्कि ये फैक्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि लैंडलॉर्ड ने, लैंडलॉर्ड्स ने क्या किया, oblige to surrender part of the money and with it part of their prestige. बड़ा बात यह है कि लैंडलॉर्ड ने पैसा तो रिफंड किया ही है, जो भी 25% किया है वो तो किया ही है, साथ ही साथ लैंडलॉर्ड ने क्या किया है, अपना प्रेस्टीज भी खोया है। यहाँ पे प्रेस्टीज भी उन्होंने सरेंडर कर दिया है, जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमने पहले ही देखा है गांधी जी के नज़र में जीत क्या है, डर से जीत पाना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है कि नहीं, वो फियर पर ज़्यादा काम करते हैं। अब चूंकि यहाँ पे लैंडलॉर्ड लोग झुक गए थे, ठीक है, वो सरेंडर कर गए थे, तो गांधी जी के लिए ये बड़ा जीत था, पैसा उतना इंपॉर्टेंट नहीं था, समझ रहे कि नहीं। फिर आगे देखिए, therefore as far as the peasants were concerned the planters had behaved as lords above the law. तो पीजेंट्स के लिए भी ये खुशी वाला का बात था, क्योंकि अभी से पहले क्या होता था, ये जो प्लांटर्स थे ये लोग मानो भगवान की तरह बिहेव करते थे, अबव द लॉ, कानून के भी ऊपर थे, कानून भी नहीं मानते थे और सब पे अत्याचार करते थे। Now the peasant saw that he had right, लेकिन अब पीजेंट को ये दिख रहा था कि उनके पास भी हक है, जब उनको एक जीत मिल गया, ठीक है, ऑफिशियली जीत मिला, ठीक है, तो उनके पास भी, उनको भी ये बात का रियलाइजेशन हुआ कि उनके पास भी राइट्स है और डिफेंडर है, उनको राइट्स को रक्षा करने वाला भी कोई है, गवर्नमेंट है, कोर्ट है, ठीक है। ही लर्न करेज, पीजेंट के अंदर क्या आ गया, सबसे मेन चीज़ करेज, जो कि पैसे से नहीं मिलता है, समझ रहे हैं कि नहीं। चलिए, इवेंट्स जस्टिफाइड गांधीज पोजीशन, और आगे चल के जो घटनाएं हुई वो गांधी जी के इस पोजीशन को जस्टिफाई करती है कि गांधी जी क्यों 25% पे एग्री कर गए। क्या हुआ कि within a few years the British planters abandoned their estate. कुछ ही सालों में ये जो ब्रिटिश प्लांटर्स थे इन्होंने अपना ज़मीन छोड़ के वो लोग वापस अपने देश चले गए और ये ज़मीन वापस इन पीजेंट्स को मिल गया। Indigo शेयर क्रॉपिंग डिसअपियर, और वहाँ से Indigo जो कल्टी-, कल्टीवेशन था वो वहाँ पर ख़त्म हो गया। अब पीजेंट्स का जो मर्जी वो, वो उगा सकते थे, समझ रहे हैं कि नहीं। तो ये जो हम अंडरलाइन कर रखे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है, ठीक है, कि गांधी जी क्यों 25% पे एग्री किए थे। ये सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स आपको मेरे वेबसाइट पे मिल जाएगा, आपको मालूम ही होगा। चलिए पहले चैप्टर को समझ लीजिए, वहाँ से फिर प्रिपेयर कर लीजिएगा।
अब गांधी जी का कुछ फिलोसॉफी के बारे में यहाँ पे बताया गया है कि Gandhi ji never contented himself with large political और इकोनॉमिक सॉल्यूशन। कंटेंटेड का मतलब अपने आप को खुश रखना। गांधी जी कभी भी बड़े बड़े पॉलिटिकल और इकोनॉमिक सॉल्यूशन पे बात नहीं करते थे कि हम ये पॉलिसी लाएंगे, ऐसा कुछ कर देंगे, ठीक है, कि देश अचानक से बहुत अच्छा हो जाएगा। गांधी जी इस पे बिलीव नहीं करते थे। गांधी जी इमीडिएट चीज़ पे काम करते थे। फॉर एग्जाम्पल, वो चंपारण के विलेजेस में जब आए तो उन्होंने देखा कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कल्चरल और सोशल बैकवर्डनेस है, ठीक है। तो गांधी जी तुरंत इमीडिएटली उस पर काम करना शुरू कर दिए कि कुछ करना पड़ेगा, और इसके लिए उन्होंने तुरंत एक्शन लिया। उन्होंने कहा, ही अपील्ड फॉर टीचर्स, उन्होंने कहा कि जो भी टीचर्स है यहाँ पे वो आके यहाँ पे अपना रोल निभाए, ठीक है। तो गांधी जी के दो डिसाइपल्स थे, दो स्टूडेंट्स थे, जिनका नाम है महादेव देसाई और नरहारी पारिक, ठीक है। ये दो लोग आ, अपने वाइफ के साथ, ठीक है, volunteer for the work, volunteer मतलब इच्छा से आया आगे कि हम यहाँ पे टीचिंग प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। Several more came from Bombay, Poona and other distant parts of the land. और भी टीचर्स आए अलग अलग पार्ट से। फिर गांधी जी के जो सबसे बेटे थे, सबसे छोटे बेटे थे, जिनका नाम था देवदास, ठीक है, वो भी आश्रम से आए। And so did Mrs Gandhi, और साथ ही साथ गांधी जी की वाइफ जो थी, याद है उनका वाइफ का नाम? गांधी जी की वाइफ का नाम है कस्तूरबा, ठीक है। गांधी जी के चार बेटे थे, सबसे बड़े वाले बेटे का नाम हरीलाल, सेकंड वाले का मनीलाल, थर्ड वाले का रामदास और सबसे छोटे वाले का देवदास। ये सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देवदास का जिक्र है और उनकी वाइफ कस्तूरबा का जिक्र है, ठीक है। तो वाइफ भी आई और सबसे छोटे वाले बेटे भी आए टीचिंग करने के लिए, ठीक है। वहाँ पे सिक्स विलेजेस में प्राइमरी स्कूल खोला गया। Kasturbai taught the ashram rules on personal cleanliness and community sanitation. उनकी जो वाइफ थी उन्होंने सिखाया इन सभी को कि कैसे सफाई रखा जाता है, कम्युनिटी सैनिटेशन, गांव को कैसे साफ रखा जाता है, इस सब चीज़ों के बारे में उन्होंने रूल समझाया, ठीक है, वहाँ के लोगों को। तो एक तो उन्होंने काम कर दिया एजुकेशन पे। अब है दूसरा सेक्टर देखना जो कि है हेल्थ। हेल्थ पे कैसे काम करेंगे वो देखिए। Health condition were miserable. Champaran में हेल्थ कंडीशन अच्छा नहीं था उतना, तो गांधी जी ने एक डॉक्टर को लाया ताकि वो अपने छः महीने के लिए अपने सर्विस को वॉलंटियर बिना, बिना फीस के सभी का जांच करेंगे, ठीक है। उस समय गांव में तीन मेडिसिन अवेलेबल थे, एक था कैस्टर ऑयल, दूसरा हो गया क्विनाइन और तीसरा हो गया सल्फर ऑइंटमेंट, ये मलहम होता है, ठीक है। तो जिसको भी कोटेड टंग, ठीक है, ये बीमारी हुआ तो उसको कैस्टर ऑयल दिया जाता था, समझ रहे। और किसी को अगर मलेरिया, मलेरिया फीवर हो गया तो उसको क्यूनाइन प्लस कैस्टर ऑयल दिया जाता था। और किसी को अगर कोई स्किन का बीमारी हो गया तो उसको ऑइंटमेंट, ये सल्फर ऑइंटमेंट और प्लस कैस्टर ऑयल, ये दो चीज़ लगाने के लिए दिया जाता था, ठीक है। फिर गांधी जी, एक तो एक तो हो गया हेल्थ, ऊपर में हमने एजुकेशन पे देख लिया, उस पर काम हो गया, उसके बाद हेल्थ पे भी काम हो गया। अब बात करेंगे सैनिटेशन पे।
गांधी जी साफ सफाई पर भी काफ़ी ध्यान देते थे। तो उन्होंने नोटिस किया कि filthy state of women's cloth, वहाँ पर देखा कि वहाँ की जो औरतें थी ना वो काफ़ी गंदे कपड़े पहन के रहती थी, क्योंकि औरत का साफ सफाई रहना बहुत ज़रूरी है। औरत अगर साफ सफाई रहेगी तो पूरा फैमिली साफ सफाई रहेगा, ठीक है। तो वो अपनी वाइफ को बोलते हैं, कस्तूरबाई को, कि जाओ तुम उनसे बात करो, देखो वो लोग उतना गंदा क्यों रहते हैं। तो एक वुमन क्या करती है, कस्तूरबाई को अपने घर के झोपड़ी के अंदर ले जाती है और बोलती है कि देखिए हमारे घर के अंदर कोई बॉक्स नहीं है, कोई कबोर्ड नहीं है कपड़े रखने के लिए, और इसके अलावा जो साड़ी हम अभी पहने हुए हैं जो कि आपको बहुत गंदा लग रहा है, ठीक है, ये साड़ी मेरे पास एक ही साड़ी है और कोई साड़ी ही नहीं है, तो हम कैसे इसको धोएं और कैसे इसको साफ़ करके पहने, ठीक है। तो ऐसा कुछ प्रॉब्लम था वहाँ पे। During his long stay in Champaran, Gandhi kept a long distance watch on the ashram. तो गांधी जी चंपारण में तो लगभग बहुत समय के लिए रहे, लगभग एक साल, ठीक है, 1917। तो इतना टाइम तक चंपारण में रहते हुए भी वो अपने आश्रम पे इतना दूर से ही नजर निगरानी रखते थे। वो क्या करते थे, रेगुलर, अ, इंस्ट्रक्शन भेजते थे चिट्ठियों के जरिए कि ऐसे ऐसे काम करो, ठीक है। और साथ ही साथ पूछते थे कि जो फाइनेंशियल अकाउंट है वो भी मुझे भेजो, कि तुम लोगों ने कितना रुपया कहाँ पे कैसे कैसे खर्चा किया वो बताओ मुझे, ठीक है। तो गांधी जी इस तरीके से लॉन्ग डिस्टेंस वॉच रखते थे अपने आश्रम पे। साथ ही साथ एक बार क्या हुआ कि गांधी जी वहाँ के जो रेसिडेंट्स थे, उनके आश्रम के जो रेसिडेंट्स, उनको चिट्ठी लिख के बोलते हैं कि अब ये टाइम आ चुका है कि आप लोग पुराने वाले जो लैट्रिन के जो गड्ढे थे उसको फिल कर दीजिए, ठीक है, भर दीजिए और एक नया गड्ढा खोद दिए, ठीक है, लैट्रिन के लिए। नहीं तो क्या होगा कि ये पुराना वाला गड्ढा बहुत ही बुरी तरीके से स्मेल करना स्टार्ट कर देगा। तो देखिए गांधी जी इतना दूर रहते हुए भी कितना छोटी छोटी चीज़ों पर ध्यान देते थे, है कि नहीं। फिर आगे देखिए, तो इस सबसे पता चलता है कि गांधी जी में क्या था, एक लीडरशिप क्वालिटी था, वेरी इंपॉर्टेंट। फिर आगे देखिए लिखा है कि the Champaran episode was a turning point in Gandhi's life. ये चंपारण एपिसोड चंपारण के लोगों के लिए तो अच्छा था ही, लेकिन गांधी जी का लाइफ भी इसके बाद काफ़ी चेंज हो गया। गांधी जी एक्सप्लेन करते हैं कि जो मैंने किया was a very ordinary thing, एक काफ़ी आम बात है, ठीक है। मैंने तो सिर्फ यही किया कि जो ब्रिटिशर थे, ये लोग बाहर के लोग हैं, ये लोग मुझे ये नहीं बता सकते हैं कि मुझे अपने कंट्री में कैसे रहना है, साफ़ सफाई से रहना है, बीमारी से बचना है, पढ़ाई करना है, ठीक है। ये सब चीज़ तो हम बिना ब्रिटिश का हुकूमत का भी कर सकते हैं, है कि नहीं। तो वही इसी लॉजिक से गांधी जी काम करते थे। But Champaran did not begin as an act of defiance. Champaran में जो भी घटना घटा, ये घटना इसलिए नहीं था कि वो एक्ट ऑफ डिफाइंस, डिफाइंस मतलब किसी चीज़ को डिसोबे करना, वो ब्रिटिशर के खिलाफ थे, ये नहीं था, ठीक है। It it grew out of an attempt to alleviate the distress of large number of poor peasant. Champaran में जो घटना घटा वो सिर्फ इसलिए था क्योंकि जो पुअर पीजेंट्स थे उनको इस दुख से बाहर निकालना था। एलिविएट मतलब लेस, उनको दुख कम करना, ठीक है।
तो गांधी जी का मकसद यही था कि ब्रिटिश को नहीं निकालना है, ये उनका मेन मकसद नहीं था। मेन मकसद ये था कि पीजेंट्स को दुख से निकालना है, ठीक है। This was the typical Gandhi pattern, और यही गांधी जी का टिपिकल काम करने का तरीका था। His politics were interwelled, intertwined with the practical day to day problems of the millions. वो जो भी पॉलिटिक्स अपनाते थे उसमें प्रैक्टिकल सॉल्यूशन छिपा होता था और डे टू डे एक्टिविटी से वो काम करते थे, ठीक है। He was not a loyalty to abstractions, it was a loyalty to living human beings. Very important line है ये। इसमें बोला गया है कि गांधी जी किसी आइडिया, एब्स्ट्रैक्शन मतलब आइडिया, ठीक है, किसी विचारधारा को लेके उतना फैन नहीं थे ये, ठीक है। उनका मेन लॉयल्टी था किसकी तरफ, ह्यूमन बींग्स की तरफ। वो सोचते थे जो जिस भी आइडिया से ह्यूमन बींग्स का भलाई हो रहा है वो आइडिया को अपना लेना चाहिए, ठीक है। In everything Gandhi did, moreover he tried to mould a new free Indian. Gandhi ji जो भी काम करते थे उसका मकसद ये था कि एक नया मोल्ड मतलब बनाना, ठीक है, एक नया फ्री इंडियन उस एक्टिविटी के जरिए उभर के आए, ठीक है, जो अपने पैरों पे खड़ा हो और पैरों पे खड़ा होगा तो इंडिया भी फ्री हो जाएगा। गांधी जी का मकसद यही था, ठीक है। फिर एक अच्छा इंसिडेंट यहाँ पर शेयर किया गया है, इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है। लिखा है कि early in the Champaran action, Champaran का जब घटना घट रहा था तो उसके शुरुआती दिनों में क्या हुआ था, एक इंसान थे जिसका नाम था चार्ल्स फ्रियर एंड्रयू, नाम याद कर लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट नाम है ये। ये एक इंग्लिश पैसिफिस्ट है। पैसिफिस्ट ऐसे इंसान को बोला जाता है जो डायलॉग्स पे ज़्यादा बिलीव करे, मतलब बातचीत से मैटर को सुलझाए, ये युद्ध के एकदम खिलाफ होते हैं, ठीक है। तो चार्ल्स फ्रियर एंड्रयू एक इंग्लिश पैसिफिस्ट थे जो कि महात्मा गांधी जी के एक काफ़ी डिवोटेड फॉलोअर थे, ठीक है। तो चार्ल्स फ्रियर एंड्रयू को ड्यूटी करने के लिए फिजी आइलैंड्स जाना था। तो फिजी आइलैंड जाने से पहले वो गांधी जी को फेयरवेल बोलने आए, ठीक है, बाय बाय बोलने आए। तो Gandhi's lawyer friends thought it would be a good idea for Andrews to stay in Champaran and help them. तो गांधी जी के जितने भी वकील दोस्त थे ना, वही राजेंद्र प्रसाद और बाकी लोग, ठीक है, वो लोग सोचे कि अगर ये एंड्रयूज, चार्ल्स फ्रेयर एंड्रयूज अगर हमारे साथ रहे चंपारण में तो ये हमें कुछ हेल्प पहुंचा सकता है। क्यों? क्योंकि ये एक अंग्रेज़ है, ठीक है, और इनके साइड में एक अंग्रेज़ रहेगा तो इनका केस थोड़ा भारी होगा, ठीक है। ये सोच के गांधी लॉयर फ्रेंड ऐसा सोच रहे थे, समझ रहे हैं। और चार्ल्स फ्रेयर एंड्रयूज, एंड्रयू भी विलिंग था, इच्छुक था गांधी जी का हेल्प करने का, अगर गांधी जी बोले तो, ठीक है। लेकिन गांधी जी इस बात के सख्त खिलाफ थे। गांधी जी बोलते हैं कि ये फाइट में, ये अनइक्वल फाइट में, एक तरफ है अंग्रेज और एक तरफ है इंडियन, इस अनइक्वल फाइट में आ, तुम लोगों को लगता है कि एक अंग्रेज़ अगर हमारे साथ आ जाए तो ये हमारे लिए हेल्पफुल होगा। ये तुम जो सोच रहे हो ये दिखा रहा है कि तुम काफ़ी वीक हो, तुम्हारा दिल का वीकनेस दिखा रहा है ये, ठीक है। This is just and The cause is just and you must rely upon yourself to win the battle. देखिए गांधी जी यहाँ पे इतना अच्छा बात बोलते हैं कि तुम जो एक अंग्रेज़ का सहारा लेना चाहते हो ना, इस वकील को बोलते हैं, ठीक है, कि तुम जो अंग्रेज़ का सहारा लेना चाहते हो सिर्फ इसलिए कि ये एक अंग्रेज़ है बोल के हमारा केस भारी हो जाएगा, ये दिखाता है कि तुम काफ़ी कमज़ोर इंसान हो, ठीक है। तुमको ये समझना चाहिए कि तुम्हारा जो कॉज है लड़ने का वो एक काफ़ी सही कॉज है, ठीक है, सही रीज़न से लड़ रहे हो तुम, और तुम्हें अपने आप पे रिलाई करना चाहिए किसी भी बैटल को विन करने के लिए, किसी का सहारा लेने का कोई ज़रूरत नहीं है। समझ रहे, गांधी जी ये बोले। You should not seek a prop, किसी भी सहारा लेने का जरूरत नहीं है, in Mrs, in Mister Andrews because he happens to be an Englishman. वो यहाँ पे लिखा है किसी और सिर्फ वो एक अंग्रेज है बोल के उसका सहारा लेने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो ये बात सुनकर राजेंद्र प्रसाद बोलते हैं कि he had read our minds correctly. Rajendra Prasad बोलते हैं कि गांधी जी ने सही पकड़ लिया, ठीक है, हमारे सोच को एकदम पकड़ लिया। And we had no reply, और हम लॉयर्स के पास कोई रिप्लाई नहीं था गांधी जी के इस तर्क को काउंटर करने के लिए, ठीक है। Gandhi in this way taught us lesson in self reliance. तो गांधी जी ने इस तरीके से इन सभी लोगों को सेल्फ रिलायंस का लेसन सिखा दिया, समझे कि नहीं, मतलब सेल्फ डिपेंडेंट रहना। तो ये self reliance, Indian independence and help to sharecroppers were all bound together, ये तीनों ही चीज़ एक दूसरे से जुड़े हुए थे, समझे कि नहीं। बस इसी के साथ ये जो स्टोरी है वो एंड हो जाता है, समझे। तो एग्जाम में यहाँ पे इस टाइप का क्वेश्चन बन सकता है कि ये चार्ल्स फ्रेर एंड्रयूज और राजेंद्र प्रसाद, इन दोनों में कन्वर्सेशन करवा दीजिए, ठीक है। बोलेंगे कि ये दोनों को एक, एक जगह मिलते हैं और इन दोनों का कन्वर्सेशन बताइए, इस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। चलिए, और बाकी और भी टाइप का क्वेश्चन है जो कि आपको मेरे वेबसाइट पे मिल जाएगा, वहाँ पे जाके प्रिपेयर कर लीजिएगा। उम्मीद करते हैं आपको ये पूरा स्टोरी अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो आपको तीन काम करना है। सबसे पहले लाइक कर दीजिए वीडियो को, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल पर और भी वीडियोस है, आप उनको देखिए, आपको वहाँ से भी काफ़ी हेल्प मिलेगा। और अगर आपके मन में कोई डाउट या फिर कन्फ्यूजन रहता है तो आप बेझिझक कमेंट करके पूछिए, हम ज़रूर वहाँ पे हेल्प करने का कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.